कितने ज़्यादा पतले पापड़ बने हैं, बहुत ही ज़्यादा ट्रांसपेरेंट। इसके पीछे आप हमारी उंगलियाँ साफ-साफ देख सकते हैं। मार्केट में ढूंढने से भी आपको इस तरीके के पापड़ तो कहीं नहीं मिलेंगे, इस बात की गारंटी है। अगर आपको भी शिकायत है कि आपके पापड़ फटते बहुत हैं तो आप ये वीडियो ज़रूर देखें।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है उमा रावत और स्वागत है आपका foodzlife में।
आलू और साबूदाने के पापड़ बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कप भीगा हुआ साबूदाना ले लिया है। साबूदाने को आपने अच्छे से वॉश करके जितना साबूदाना लेना है उतने ही पानी के अंदर भिगा देना है। उसके बाद ये ऐसा तैयार हो जाएगा। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो चुका है और इनका टेक्सचर आप देख सकते हैं, बिल्कुल खिले खिले दाने इसके नज़र आ रहे हैं। तो हमें कुछ ऐसा ही साबूदाना चाहिए। तो चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अगले स्टेप में हम साबूदाने को पीसेंगे। तो इसे एक मिक्सर ग्राइंडर जार में शिफ्ट करेंगे और इसके अंदर ऐड करेंगे आधा कप पानी। पानी ऐड करने के बाद इसका हम एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे और इसे एक बोल में शिफ्ट कर लेंगे। नेक्स्ट स्टेप के अंदर हम दो आलू लेंगे। ये कच्चे आलू हैं और इसे हम छीलेंगे। इन्हें हमने पहले वॉश कर लिया है अच्छे से ताकि ऊपर की मिट्टी निकल जाए और उसके बाद इसे हम पीलर से छील लेंगे। हमारे आलू छिल चुके हैं और इन्हें हमने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसके हम छोटे टुकड़े करेंगे। चूँकि हमें आलू को पीसना है तो इसके हम बारीक टुकड़े करेंगे ताकि मिक्सर ग्राइंडर जार में ईजिली पीस सके और इन्हें हम पानी के अंदर डुबा कर रखेंगे ताकि ये काले ना पड़े। सभी आलू को काटने के बाद इन्हें अच्छे से दो तीन बार वॉश कर लीजिए ताकि इनका एक्सेस स्टार्च जो है ऊपर लगा रहता है वो निकल जाए और पानी में डुबा कर रखिए हर टाइम ताकि ये काले ना पड़े। इन्हें आप अगर कप से मेज़र करेंगे तो ये एक कप के बराबर है, यानी कि एक कप साबूदाना तो एक कप आलू और आधा कप पानी हमने साबूदाना पीसने के लिए लिया था और आधा कप ही हम इसके अंदर ऐड करके इसका भी स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। चूँकि आलू को हमने पीसा है बट इसके अंदर चंक्स हो सकते हैं, मोटे टुकड़े हो सकते हैं, तो इसे हम छान कर लेंगे और इसे छानेंगे हम साबूदाने वाले ही पेस्ट के अंदर। और जो बचा रह गया है इस छन्ने के अंदर इसे हम वापस से पानी डालकर पीस लेंगे और इसे भी हम इसी के अंदर सेम तरीके से छान कर ले लेंगे। तो यहाँ पर हमारा साबूदाना और आलू का घोल तैयार है और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इस घोल के अंदर हम चार कप पानी और ऐड कर लेंगे। एक कप पानी हमने पीसने में लिया था दोनों ही चीज़ों को और चार कप पानी और जाएगा। तो ये हो गया एक कप पानी, दूसरा, तीसरा कप और ये लास्ट चौथा कप पानी। तो टोटल यहाँ पर पाँच कप पानी जाएगा इस घोल के अंदर और इसे मिक्स करेंगे और चलते हैं इसे पकाने की प्रोसेस की तरफ। एक भारी तले के बर्तन में हम इस घोल को ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब गैस की आंच को चालू कर लेंगे और इसे स्पैचुला से ऐसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। चूल्हे की आंच को शुरुआत में तेज़ रखेंगे ताकि इसमें अच्छा सा बॉयल आ सके, उबाल आ सके और जैसे ही ये पकते पकते गाढ़ा होने लग जाएगा हम आंच को कम कर देंगे।
कुछ समय के बाद ये घोल गाढ़ा होने लग गया है। अब बारी आती है कि गैस की आंच को कम कर दिया जाए और अब आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ये थिक होने लग गई है, यानी कि गाढ़ी होने लग गई है। बट इसे आपने लगातार चलाते रहना है, इसे चलाना नहीं छोड़ना है, अदरवाइज़ ये नीचे से जल सकता है, चिपक सकता है इसका बैटर तले में। तो इसे लगातार स्क्रेप करते हुए ऊपर से नीचे की ओर लेते हुए चलाते रहना है। इस बैटर को हमें तब तक पकाना है जब तक कि इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा चिपचिपी गाढ़ी ना हो जाए और ये दिखने में चमकदार ना हो जाए। एंड रिज़ल्ट हम आपको दिखाएंगे कि आप कैसे पहचानोगे कि ये अब तैयार है और इससे अब आपके पापड़ फटेंगे नहीं। इस घोल को पकाते हुए 10 से 15 मिनट बीत चुके हैं और अब आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, थिक होने लग गया है। और दूसरी पहचान यह है कि स्पैचुला से ये रुक रुक कर गिर रहा है इसका बैटर। ये देखिए, ये फ्लो में नहीं गिरना चाहिए, ये एक पहचान है। अगर आपको भी शिकायत है कि आपके पापड़ फटते बहुत हैं तो आप ये वीडियो ज़रूर देखें और इसको पूरी तरीके से अच्छे से फॉलो कीजिए। मेरी पूरी गारंटी है कि आपके पापड़ इस बार फटेंगे नहीं और बहुत ही बढ़िया तैयार होंगे। दोस्तों, तीसरी पहचान ये है कि इसमें बबल्स आने लग गए हैं, इस बैटर के अंदर बबल आने लग गए हैं और ये और ज़्यादा थिक हो गया है। इस घोल को कुक करते हुए 16 से 17 मिनट हो चुके हैं। बीच में हमने दो बार आंच को थोड़ा सा तेज़ किया था ताकि इसकी जो हीट है वो मेंटेन रहे, लेकिन इसे आपने अगेन कम आंच पर पकाना है लगातार चलाते हुए। बीच-बीच में आप एक आध बार तेज़ करके इसकी हीट मेंटेन कर सकते हैं और ये बबल्स इसकी निशानी है कि ये अब रेडी होने को है। अब इसके अंदर हम व्रत वाला नमक ऐड करेंगे, जिसे हम सेंधा नमक कहते हैं या फिर फरारी नमक। इसमें जाएगा आधी छोटी चम्मच सेंधा नमक और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, आंच को कम ही रखेंगे। और दोस्तों, ये पापड़ आप व्रत के टाइम किसी तरीके का फास्ट रखते हैं ना, उस टाइम आप इसे खाकर अपनी भूख को शांत कर सकते हैं। तो अब ये पापड़ का घोल हो चुका है एकदम थिक। अब हम गैस की आंच को बंद कर देंगे और इस घोल को पकाने में पूरा समय लगा है 20 मिनट का। आपने शुरुआत में आंच को तेज़ रखना है, उसके बाद आंच को कम करके इसे लगातार चलाते हुए पकाते रहना है। अब आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा थिक हो चुकी है और जितना ज़्यादा ये ठंडा होता जाएगा ये और ज़्यादा थिक यानी कि गाढ़ा होता जाएगा। उसके बाद इसे पापड़ बनाने में इस्तेमाल में लेना है। तो पहले इसे इंतज़ार कीजिए कि ये ठंडा हो जाए। बैटर अच्छे से प्रिपेयर हुआ या नहीं, इसको पहचानने का एक और साइन है। चम्मच पे इस घोल की एक अच्छी सी थिक कोटिंग होनी चाहिए और जब आप इस पे लाइन ड्रॉ करें तो इस पे एक लाइन बन जानी चाहिए। बस ये एक आखिरी पहचान है। तो हमने यहाँ पर आपको 4 से 5 साइन बता दिए कि आपको किस तरीके से पहचाना है कि आपका बैटर बहुत अच्छा रेडी हुआ है और अब ये पापड़ बनाने के लिए तैयार है। तो दोस्तों, इसके अंदर हम एक और फ्लेवर ऐड करेंगे, ये है जीरा। इसे हम ऐड करेंगे, उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चूँकि बैटर अभी हल्का सा गुनगुना है तो इसके अंदर ये थोड़ा सा नरम हो जाएगा जीरा और उसके बाद हम इसे और ठंडा करेंगे एंड then पापड़ बनाएंगे। आलू और साबूदाने का बैटर ठंडा हो चुका है। जब आप इसे स्पून से गिराकर देखते हैं तो ये पूरी तरीके से एक साथ गिरता है। ये देखिए, ये एक पहचान है कि अब ये पापड़ बनाने के लिए तैयार है।
चलते हैं प्लेटफॉर्म की तरफ। यहाँ पर हमने कुछ फ्रिज मैट्स लिए हैं पापड़ फैलाने के लिए। दोस्तों, ये फ्रिज मैट इतने ज़्यादा फ्रेंडली हैं कि आप इस पर कोई भी ऑयल ना लगाएं तो भी आपके पापड़ इस मैट पे चिपकेंगे नहीं और बिना ऑयल लगाए आप पापड़ को लॉन्ग टाइम के लिए स्टोर कर सकते हैं, इसमें स्मेल नहीं आएगी। तो पापड़ बनाने कैसे हैं, आपने स्पून से ऐसे थोड़ा सा बैटर गिराना है और हल्का सा ऐसे फेर देना है, ऊपर ऊपर की लेयर पे ऐसे थोड़ा सा फैला देना है, स्प्रेड कर देना है। अगर आप स्प्रेड नहीं भी करते हैं, सिर्फ ऐसे घोल को डालते जाइए, ये अपने आप शेप ले लेता है, एकदम राउंड शेप ले लेता है और ये बहुत ही अच्छे पापड़ बनकर तैयार होते हैं। दोस्तों, ये फ्रिज मैट आपको ऑनलाइन शॉपिंग से मिल जाएंगे या फिर किसी भी सुपरमार्केट में आपको ये फ्रिज मैट इजीली मिल जाएंगे। ये एक बहुत ही अच्छा साधन है पापड़ बनाने का। दोस्तों, अगर आप पापड़ अचार के शौकीन हैं और किसी अन्य वैरायटी के पापड़ चाहिए या फिर अचार चाहिए तो आप हमें कमेंट कीजिए, हम आपको उन वीडियोस के लिंक प्रोवाइड करेंगे जो भी आप चाहते हैं या फिर आपके लिए रेसिपी तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमारे सारे पापड़ बनकर तैयार हैं। सिर्फ एक कप आलू और साबूदाने से इतने ढेर सारे पापड़ बनकर तैयार हुए हैं। आप इन्हें व्रत में एंजॉय कीजिए या फिर इवनिंग स्नैक्स में या फिर मेहमानों को सर्व कीजिए। ये एक बहुत अच्छा स्नैक्स है। अब अगला काम आपने क्या करना है, इन पापड़ों को सुखा लेना है। दोस्तों, अगर आपके घरों में टेरेस नहीं, आप फ्लैट्स में रहते हैं या फिर धूप नहीं आती है, धूप की समस्या है, तो आप इन पापड़ को फ़ैन की हवा में सुखा सकते हैं। अगर आप आज शाम को पापड़ बनाते हैं तो आप इन्हें परसों शाम तक एंजॉय कर सकते हैं यदि आप फ़ैन की हवा में सुखाते हैं। बट अगर आपके घरों में अच्छी धूप आती है तो आप आज सुबह मॉर्निंग में बनाएं और शाम को एंजॉय करें। दोस्तों, हमने ये पापड़ फ़ैन की हवा में सूखने के लिए डाले हैं और अब आप देख सकते हैं ये साइड से रिलीज़ हो रहे हैं, ये शीट छोड़ रहे हैं साइड साइड से। तो जैसे जैसे ये सूखते जाएंगे ये अपने आप इस शीट से रिलीज़ होते जाएंगे। आपने कुछ भी मशक्क़त नहीं करनी है, बस आपने इन्हें सूखने के लिए डाल देना है, ये अपने आप तैयार हो जाएंगे। ये पापड़ हमने फ़ैन की हवा में सुखाए हैं और अब आप इनका रिज़ल्ट देखिए। ये देखिए कितने ज़्यादा पतले पापड़ बने हैं, बहुत ही ज़्यादा ट्रांसपेरेंट। इसके पीछे आप हमारी उंगलियां साफ-साफ देख सकते हैं। मार्केट में ढूंढने से भी आपको इस तरीके के पापड़ तो कहीं नहीं मिलेंगे, इस बात की गारंटी है। तो अगर आप भी एग्री करते हो मेरी इस बात से तो इस वीडियो को एक लाइक अभी दीजिए और शेयर कीजिए इसे दोस्तों के साथ। चलिए इन्हें तल कर देखते हैं। पापड़ तलने के लिए तेल अच्छा गर्म कीजिए, उसके बाद इन्हें शामिल कीजिए तेल के अंदर। दो चीज़ों का स्वाद आप एक सिंगल पापड़ में ले पाएंगे। ये फूल रहे हैं और बहुत ही ज़्यादा सफ़ेद बने हैं और इनमें बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है जैसे ही इसे हम तेल में तलने के लिए डाल रहे हैं। दोस्तों, ये पापड़ आलू के पापड़ और साबूदाने के पापड़ दोनों का एक कॉम्बो है और इसे व्रत में आप शामिल कीजिए या फिर यूं ही स्नैक्स की तरह इन्हें एंजॉय कीजिए और बच्चों को ये बहुत पसंद आएंगे। आप इसे ट्राई कीजिए और अगर रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। और किसी अन्य तरीके के दाल के पापड़ या फिर आलू के चिप्स बनाना चाहते हैं, मक्के के पापड़, अरारोट के पापड़, सूजी के पापड़ या फिर चावल के खट्टे पापड़ देखना चाहते हैं तो हमें बताइए, कमेंट कीजिए, हम आपको लिंक प्रोवाइड करेंगे। अब आप इस पापड़ की खूबसूरती देखिए और ये कैसे चूर-चूर हो जा रहे हैं। बहुत ही उम्दा ये रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिए और एंजॉय कीजिए ये पापड़। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and take care. Thank you for watching. Have a great.